देखिए राहुल जी का एक सवाल है कि सर क्या 2023 में शिक्षक भर्ती आएगी या नहीं आएगी? कुछ लोग कह रहे हैं कि सारे के सारे स्कूल अब प्राइवेट सेक्टर को दे दिए जाएंगे, तो ऐसे में शिक्षक भर्ती कैसे आएगी मुझे बताइए। कल से बहुत ज़्यादा परेशान हूँ, डिप्रेशन में हूँ, बताइए सर प्लीज़। देखो ऐसा है राहुल, आप सवाल जो कर रहे हो ना, इसका जवाब मैं कल ही आप लोगों को दे चुका हूँ। तो कल ही मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने कहा था आपको जो प्राइवेटाइजेशन वाली बात है ना, सबसे पहले आप प्राइवेटाइजेशन वाली बात की रियलिटी सुन लो, उससे भर्ती का कुछ लेना देना ही नहीं है। कल मैंने पूरा का पूरा लेटर आपको दिखाया था, उस लेटर का केवल और केवल विभाग के व्यक्तियों के लिए था, ठीक है, विभाग से संबंधित लेटर था। आपकी शिक्षक भर्ती से कुछ भी छेड़खानी नहीं की गई है, ना पदों के लेकर के कोई जिक्र है ना कुछ है, ठीक है। तो शिक्षक भर्ती का जब जिक्र ही नहीं है उसमें, तो आप इतना ज़्यादा परेशान करो। जो प्राइवेटाइजेशन वाली बात है उसमें केवल इतना कहा गया था कि ये जो लेटर है विभाग को जारी किया था, उसमें ये कहा गया था कि कुछ चुनिंदा प्राइवेट स्कूल और कुछ चुनिंदा सरकारी स्कूलों के टीचर में आपस में क्या करें, ज्ञान को साझा करेंगे, ताकि कुछ अच्छी चीज़ें वो हमसे सीख पाएँ, कुछ अच्छी चीज़ें हम उनसे सीख पाएँ। तो ये विभाग के लिए लेटर था, ना कि आप लोगों के लिए लेटर, ठीक है। ये हम लोगों के लिए लेटर था और इनसे टेंशन होनी चाहिए। तो इनसे टेंशन जो वर्तमान समय में टीचर कार्यरत है उनको टेंशन होनी चाहिए कि हमको कौन सिखाएगा, हमको वो प्राइवेट सेक्टर वाले लोग सिखाएंगे जो कि वेल क्वालिफाइड भी नहीं होते हैं। जबकि आप लोगों को मालूम कोई अगर प्राइमरी का टीचर बनता है तो कितने सारे टेस्ट पास करता है तब जाकर के उसको सरकारी नौकरी मिलती है। तो ऐसे में अगर किसी को टेंशन में होना चाहिए वो होने चाहिए प्राइमरी में जो अभी वर्तमान में टीचर उनके लिए, जबकि उनको भी पता है कि केवल और केवल ये केवल एक्सपेरिमेंट किया जा रहा है, ठीक है, एक्सपेरिमेंट किया है, तो इससे आपकी शिक्षक भर्ती का कुछ भी लेना देना नहीं है। और मैं बता दूं कि आने वाले समय में शिक्षक भर्ती आएगी या नहीं। देखो आप लोगों को ये बात मालूम होगी कि जब यूपी का इलेक्शन था, यूपी विधानसभा का इलेक्शन था ये इसी साल वाला, ठीक है, तो आप लोगों को पता होगा कि सरकार अंतिम समय तक यही कहती रही कि हम भर्ती देंगे, भर्ती देंगे, और सरकार ये अच्छी तरीके से जानती थी कहीं ना कहीं अगर भर्ती को शामिल नहीं किया गया, ठीक है, भर्ती को लेकर के हमने बात नहीं करी तो कहीं ना कहीं हर्जाना भुगतने को मिल सकता है। तो भाई आप लोगों ने देखा कि अंतिम समय पर, अंतिम दिन जिस दिन आचार संहिता लगने वाली थी उस समय अपने मंत्री जी आते हैं और सत्तर हजार भर्तियों के बारे में बोलते हैं कि हम नोटिफिकेशन निकालने वाले हैं, बट अनफॉर्चुनेटली क्या होता है कि आचार संहिता लग जाती है। आप लोगों को यह भी बात मालूम कि अभी तक टेट और ctet पास किए हुए लगभग 21 लाख बेरोजगार हैं जो केवल और शिक्षक भर्ती की डिमांड कर रहे हैं। तो ऐसे में इतनी बड़ी संख्या को इग्नोर करना मुझे नहीं लगता कि सरकार ये चाहेगी। और सरकार अपनी तरफ से ये संकेत देती रही और इस बार भी इन्होंने स्पष्ट कर दिया कि हाँ, टीचरों की वैकेंसी के लिए रिक्वायरमेंट है, ठीक है, टीचर्स की रिक्वायरमेंट। तभी तो आप लोगों को मालूम होगा कि सदन में मंत्री जी के द्वारा डाटा पेश किया गया। अभी तक ऐसा हुआ कभी आपने देखा ना? पिछले वाले मंत्री जी ने कभी डाटा पेश किया कि हमें इतने टीचरों की कमी, उन्होंने हमेशा ये कहा कि छात्र और शिक्षकों का अनुपात बराबर है, जबकि रियलिटी ये हो चुकी है अब जब से कोविड खत्म हुआ है तब से लेकर के अब तक टीचर की संख्या कम होती जा रही है, जबकि नंबर ऑफ स्टूडेंट बढ़ते जा रहे हैं। तो ऐसे में अगर शिक्षा गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देना है, शिक्षण कराना है स्कूलों में, तो कहीं ना कहीं नई भर्ती लानी होगी। और नई भर्ती को लेकर के संकेत तो पहले ही दे दिए जा चुके हैं, तो आप लोग बस तैयारी करो, ठीक है। 2023 में आप लोगों को वैकेंसी देखने को मिलेगी, क्योंकि 2024 में इलेक्शन है तो इसके कारण देने पड़ेंगे, ठीक है। इसकी वजह से आप लोगों को भर्ती देखने को मिलेगी। अपने दिमाग से फालतू की टेंशन निकाल दो कि शिक्षक भर्ती नहीं आएगी, ठीक है। और अगर आप शिक्षक भर्ती की तैयारी करना चाहते हो तो आप sarkari master जुड़ करके भी कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फ्री CRASH COURSE का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर जाओ, आप फ्री में CRASH COURSE आप देख करके तैयारी कर सकते हो। देखिए, मैं आपसे बार बार कहता हूँ, आप केवल उनको फॉलो करो जो आपको सकारात्मक बातें बताते हैं, क्योंकि 21 लाख जब बेरोजगार हैं, आप लोगों को पता होगा इस बार लगभग कम से कम 5 लाख के आसपास और भीड़ बढ़ जाएगी। तो ये जो आंकड़ा है ना, 25 लाख के आसपास भी जा सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। क्योंकि पिछले 2 सालों में क्या है कि बहुत सारे लोगों का बीएड और बीटीसी कंप्लीट हुआ होगा, तो वो लोग भी तो यहाँ आएंगे, वो लोग भी यहाँ आएंगे, तो ऐसे में कंपटीशन बहुत ज़्यादा तगड़ा होने वाला। आप लोग अगर तैयारी नहीं करोगे तो वैकेंसी आ भी जाती तब भी जॉब लेना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि आप अपने आप को मोटिवेट रखो। ये वक्त है आपको अपने आप को मोटिवेट रखना, कोई साल का अंतिम मही-, अंतिम समय चल रहा है, ठीक है। अब केवल 2 ही महीने बाकी हैं, अक्टूबर तो चल ही रहा है, नवंबर और दिसंबर, जनवरी में आपका टेट हो जाएगा और उसके बाद में आप लोगों को शिक्षक भर्ती देखने को मिलेगी। तो इसलिए आप अपने धैर्य के साथ में तैयारी करते रहो। डीमोटिवेट जो करते हो उन चैनलों को आप फॉरगेट कर दो, भूल जाओ, क्योंकि इस वक्त आपको मोटिवेटेड रहना बहुत ज़्यादा जरूरी है। बाकी आपकी मर्जी।